नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ सृष्टि। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। और आज हम बात करने वाले हैं कि DM kaise bane. हर इंसान का सपना होता है कि वो आगे चलकर अच्छा और सफल इंसान बने। कोई आगे चलकर इंजीनियर बनना चाहता है तो कोई आगे डॉक्टर बनता है। उसी में से कुछ अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो upsc पास करके डीएम यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिसे हिंदी में जिलाधिकारी कहते हैं, वो बनना चाहता है। अगर आप भी जिलाधिकारी बनने का सपना देखते हैं तो ये वीडियो आपके काम जरूर आ सकती है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डीएम बनने की पूरी जानकारी बताने वाली हूँ। डीएम बनने के लिए कौन से एग्जाम देने की जरूरत होती है, उसके अलावा इसके लिए क्या तैयारी करनी पड़ती है, उम्र सीमा कितनी होती है, इसके साथ ही क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी, इसीलिए लास्ट तक बने रहे। चलिए अब जानते हैं कि डीएम कहते किसे हैं। दरअसल डीएम यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, इसे आप जिले का मुखिया भी कह सकते हैं। इनके ऊपर जिले का कार्यभार होता है, इनके ऊपर जिले के सिक्योरिटी सिस्टम पर ध्यान देने का भी काम होता है। इसके अलावा ये जिले में क्या कुछ हो रहा है और क्या कुछ होने वाला है उस पर भी ध्यान देते हैं। चलिए अब इस वीडियो में आगे जानते हैं कि आखिर डीएम बने कैसे और इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। डीएम का मुख्य कार्य होता है जिले की शांति व्यवस्था को बनाए रखना, वहां पर सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखना डीएम का मुख्य काम होता है। यदि किसी जिले के अंदर कोई घटना होती है तो तत्काल रूप से डीएम उस जिले के लिए जो भी काम हो, जो भी सही हो, उसका एक्शन ले सकता है। अभी तक आपने देखा कि डीएम क्या है और डीएम के मुख्य काम क्या है। अब चलिए वीडियो में आगे जान लेते हैं कि आखिर डीएम बनने के लिए आपको कौन सा एग्जाम देना होगा और डीएम बनने के लिए आपको तैयारी कैसे करनी होगी। तो बता दें कि डीएम बनने के लिए आपको upsc यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग का एग्जाम देना होगा और इसमें जो हायर रैंक पाता है उसे आईएएस की पोस्ट मिलती है। यानी कि इसमें upsc के तहत बहुत सारी जॉब प्रोवाइड कराई जाती है, लेकिन जिसका हायर रैंक आता है उसे आईएएस की पोस्ट मिलती है और उसके तहत फिर एसडीएम बनाया जाता है। कुछ दिन सर्विस करने के बाद और कुछ एक्सपीरियंस मिलने के बाद आपको जिले का कलेक्टर यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बना दिया जाता है। अब जानते हैं वीडियो में आगे कि आखिर डीएम बनने के लिए आपको तैयारी कैसे करनी है, upsc का एग्जाम होता कैसे है और ये आईएएस क्या होता है। आईएएस यानी कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, ये क्या होता है और इसकी तैयारी कैसे करें, इसमें एग्जाम्स कितने होंगे। आपके मन में ऐसे बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे, इन्हीं सवालों का जवाब हम वीडियो में आगे बताएंगे, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें।
जैसा कि पहले वीडियो में बताया कि डीएम बनने के लिए आपको upsc का एग्जाम देना होगा, तो उसके लिए आपकी एज क्या होनी चाहिए और क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए वो जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको बता दें कि upsc का एग्जाम देने के लिए आपको ग्रेजुएट होना चाहिए। किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, फाइनल ईयर में हो या कंप्लीट कर ली हो, तो आप upsc के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके अलावा अगर उम्र की बात करें तो इसमें इक्कीस साल से स्टार्टिंग है, इक्कीस से लेकर जनरल वालों के लिए बत्तीस साल तक, वहीं ओबीसी को तीन साल की छूट मिली है, ओबीसी वाले पैंतीस साल तक भर सकते हैं और एससी एसटी वाले सैंतीस साल तक भर सकते हैं और upsc के एग्जाम को दे सकते हैं और डीएम के सपने को पूरा कर सकते हैं। जो आपका सपना है डीएम बनने का, उसको पा सकते हैं। अगर सैलरी की बात करें कि डीएम की सैलरी कितनी होती है, तो ये एक आईएएस लेवल का जॉब है, तो इसमें सैलरी पचास हजार से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक की होती है। इसके अलावा चलिए वीडियो में आगे बात करते हैं कि आखिर डीएम के कार्यभार क्या क्या होते हैं, क्या क्या होता है उनका मुख्य काम। अब तक आपने देखा कि DM kaise bane, डीएम का मेन काम क्या होता है, इसके अलावा डीएम बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कितनी एज होनी चाहिए, कौन सा एग्जाम देना होता है। अब चलिए जान लेते हैं कि आखिर डीएम का कर्तव्य क्या होता है। डीएम के कर्तव्य के बारे में बात करें तो सबसे पहला है कानून व्यवस्था की स्थापना, अधीनस्थ कार्यकारी मजिस्ट्रेटों का निरीक्षण करना, पुलिस और जेलों का निरीक्षण करना, अपराध प्रक्रिया संहिता के निवारण खंड से संबंधित मुकदमों की सुनवाई करना, मृत्युदंड के कार्यान्वयन को प्रमाणित करना, सरकार को वार्षिक अपराध प्रतिवेदन प्रस्तुत करना, सभी मसलों में मंडल आयुक्त को अवगत कराना, मंडल आयुक्त की अनुपस्थिति में जिला विकास प्राधिकरण के पदेन अध्यक्ष के रूप में काम करना। दोस्तों, मैं आशा करती हूं कि आपको दी गई जानकारी जरूर काम आएगी और आपको ये मेरा वीडियो बहुत ही ज्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको किस टॉपिक पर और वीडियो चाहिए।